सो हेलो एवरीवन, जैसा कि एचएस का और क्लास टेन का भी एग्ज़ाम कब होगा ये बता दिया गया है और कैसे होगा ये भी कुछ हद तक बता ही दिया गया है, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी बताने को बाकी है। लाइक क्वेश्चन का फुल पैटर्न क्या होगा, क्वेश्चन का टाइप क्या होगा और मार्किंग स्कीम किस तरह से होगा। और देखो हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम होगा ये तो है, लेकिन किस तरह से मार्किंग डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा ये सभी चीज़ें अभी आनी बाकी है। और जब तक नहीं बताया जा सकता खुद से प्रेडिक्शन लगाना भी उतना सही नहीं है। और यहाँ पे आप लोग खुद से प्रेडिक्शन लगा सकते हो, लेकिन मैं जो लगाऊंगा और वीडियो बनाऊंगा उससे तो बहुत सारे लोगों मेरी बातों को सुनते हैं। तो मैं कोशिश करता हूँ हमेशा ऐसी बातें बताने की जो हंड्रेड परसेंट सही होने को है, ठीक है। तो उसी के बीच में जो सीबीएसई का जो ये चल रहा था उसी का भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, क्योंकि सीबीएसई में भी जो दो प्रपोजल्स दिए गए थे सीबीएसई ने दिए थे यूनियन मिनिस्टर एजुकेशन मिनिस्टर को, वहाँ पे से फिर ये आ, सुप्रीम कोर्ट तक पहुँचा था, फिर वहाँ पे ये चीज़ पूरा सेंटर को दे दिया गया था। और सेंटर आप जानते ही हो, सेंट्रल गवर्नमेंट मीन्स आपका यहाँ नरेंद्र मोदी जी है प्राइम मिनिस्टर। तो देखो क्या है कि PM Modi to chair meeting on class twelve board exam today. तो आज इवनिंग में कोई उनका एक क्रूशियल मीटिंग होने वाला है और उस मीटिंग में वो स्टेट बोर्ड या सभी से बात करेंगे, स्टेक होल्डर से भी। तो मैं पढ़ के बता देता हूँ, मैं अभी बोल दूंगा सारी बातें, फिर पढ़ के फिर वही बात बोलूँगा तो टाइम चला जाएगा, ठीक है। चलो मैं आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो, crucial meeting on class twelve on the today evening. अब देखो यार, देश में प्राइम मिनिस्टर से ऊपर तो कोई है नहीं, तो प्राइम मिनिस्टर का मीटिंग है, मतलब समझ रहे हो, यहाँ से कुछ ना कुछ जो भी डिसीजन आएगा उसको माना जाएगा, ठीक है। तो prime minister Narendra Modi will chair a crucial meeting on the class twelve examination today evening. PM Modi will be briefed on all the possible options as a result of the extensive discussion which uh, with all the state and the other stakeholder according to the government of Indian sources. तो एक गवर्नमेंट इंडियन सोर्सेज है जो ए एन आई एक रिपोर्टिंग है, वो भी आपको पता होगा। तो वहाँ से ये सभी बातों को पता चल रहा है कि after the union government has announced that, आगे बढ़ते हैं, class twelve board exam will be conducted compulsory, मतलब एग्ज़ाम जो है कंपलसरीली कंडक्ट कराया जाएगा, कैंसिल कराने का कोई भी इरादा नहीं है, मूड नहीं है। और ये मैं पहले भी बोल चुका हूँ। और अब यस, जो ये कोरोना का फर्स्ट ये था, सेकेंड वेव ये था, और ये गिर रहा है, मतलब सेकेंड वेव जो है गिर रहा है, कमता जा रहा है, ठीक है। तो अभी एग्ज़ाम लिया जा सकता है, दस पंद्रह दिन बाद भी एग्ज़ाम जो है मतलब एक महीना बाद लिया जा सकता है। Several states have started announcing either the pattern in which Board exam will held. तो बहुत सारे सेवरल स्टेट, बहुत सारे बोर्ड्स, स्टेट बोर्ड्स जो है वो या तो वो अपना पैटर्न बता रहे हैं कि किस तरह से एग्ज़ाम होगा और there tentative dates या डेट बता रहे हैं कि किस डेट पे होगा। और हमारा वेस्ट बंगाल बोर्ड ने क्या बताया है, टेंटेटिव ड्यूरेशन बताया है, जुलाई अगस्त ऐसे करके बताया ना, डेट तो अभी नहीं पता है। और पैटर्न भी टेंटेटिव है, मतलब बहुत अंदर तक नहीं बताया गया है, just half hour half an hours का होगा क्वेश्चन पेपर, वही रहेगा, ऑप्शंस बढ़ जाएगा, ठीक है। Many other including Delhi, Punjab and Jharkhand have shown dissent, ठीक है, वेस्ट बंगाल भी जाना चाहिए था। उसके बाद क्या है, सॉरी सॉरी कहाँ गया, यहाँ पे during a virtual meet on the Sunday May twenty three CBSE has proposed two modes of exam. तो ये मैंने वीडियो बना के भी बताया था, इसलिए मैं बोलता हूँ हर एक अपडेट का वीडियो बनता जाता है, आप लोग देख लिया करो। The first option propose by the conducting the exam at the destination centre for the nine major subject, उन्नीस मेजर सब्जेक्ट्स हैं। And the second was the conduct the exam exams twice depending on the conductive situation, और सिचुएशन के हिसाब से। तो ये दोनों मैंने बता दिया था। उसके बाद क्या है, for major subject assessment can be based on the performance in the major subject. अच्छा, माइनर सब्जेक्ट, तो माइनर सब्जेक्ट का मार्क्स जो है मेजर सब्जेक्ट का परफॉर्मेंस पे देख के उसमें मार्क्स बैठा दिया जाएगा। This can be done if a three month time period is clearly and safely available to the board. तीन मंथ का समय होगा। Then August could be likely the month for the holding the exam and the whole process is like to go until September in August से स्टार्ट होगा, अगस्त सितंबर तक जाएगा। A source told news agency PTI. चलो ठीक है, जो भी सोर्स है। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, elaborating on the second option the source the exam can be conducted twice by the board depending on the conductive क्या है conducive situation. If a student is not able to appear due to COVID related matter like corona positive हो गया या कुछ इन्फेक्शन है, he or she will be provided with another opportunity should further. तो उनके लिए बाद में अलग से डेट uh, बताया जाएगा, अनदर अपॉर्चुनिटी होगा। The exam will be ninety minutes, मतलब डेढ़ घंटे का, इंस्टेड ऑफ थ्री आवर, तीन घंटे का नहीं होगा, डेढ़ घंटे का होगा। Then uh, उसके बाद यहाँ पे and the and will be conducted in the same school, school same होगा आपका, वेस्ट बंगाल बोर्ड भी यही कर रहा है। वेयर स्टूडेंट are enrol, जहाँ पे वो पढ़ते हैं। The question will be objective and the very short answer है, मतलब यहाँ पे एम सी क्यू और एस ए क्यू, आगे अभी पता चलेगा क्या होगा, अभी तो ये जस्ट प्रपोजल्स वगैरह है। The type student will have to appear in one language in the three elective subjects. तो जो वन लैंग्वेज है उसमें और बस आपका वेस्ट बंगाल में दो लैंग्वेज है and three elective subjects the source added. Okay चलो ये अब ये जो है क्या है देखो, the prime minister this evening is expected to discuss, अभी भी ये एक्सपेक्टेड है, हो सकता है ये कल पहुंच जाए या डिले हो सकता है, नहीं तो हंड्रेड परसेंट आज भी हो सकता है। चलो देखा जाए। To discuss with the states how to exam will be conducted, इस जो कोरोना वायरस चल रहा है उसके दौरान एग्ज़ाम कैसे कंडक्ट कराया जाए कराया जाएगा। The Supreme Court was informed on the May thirty one जो होने वाला था। The centre will take the final decision within next two days. तो दो दिन दो दिन में लेना है उनको। सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला नहीं बोला, वो बोला कि सेंट्रल लेगा। आ, क्या लिखा हुआ था, next two days whether the to conduct the class twelve exam amidst in the Covid pandemic, इस कोरोना वायरस में लिया जाए या नहीं। Give us time till Thursday and government will come with the final decision. तो यहाँ पे देख लो टाइम लिया गया थर्सडे का, and government will come with the final decision attorney और जनरल के क्या है, क्या नाम है भाई, मतलब के वेणुगोपाल, अच्छा ठीक है। Told the special bench of justice A M Khanwilkar and Dinesh Maheshwari. तो अच्छा ये जो है ये बो, बोर्ड सॉरी बोर्ड नहीं बेंच, जो सुप्रीम कोर्ट होता है ना तो उसमें सिर्फ एक जज तो नहीं होता है, बहुत सारे बेंच होता है। हाँ तो बहुत सारे जगह जगह पे रूम नंबर वाइज ऐसे ऐसे करके। अब सुप्रीम कोर्ट है, पूरे देश भर का केस चलते हैं, तो एक जज तो संभाल नहीं पाएगा, तो उसके लिए अलग अलग बेंच होता है, आधा केस यहाँ आधा केस वहाँ, ऐसे ऐसे कर करके होता है। तो ये जिस बेंच पे ये लोग जजेस थे जस्टिस, उनका नाम है यहाँ पे। उसके बाद क्या है, The top court was hearing the petition by the advocate Mamta Sharma and seeking the, अच्छा ममता शर्मा है, ममता बनर्जी मत पढ़ लेना गलती से। Seeking the cancellation of the CBSE and CISC class uh, class twelve exam in the present COVID situation. वो अच्छा उस समय मतलब पिटीशन क्या था इस एडवोकेट के द्वारा, ममता शर्मा के द्वारा, कि एग्ज़ाम को कैंसिल कराने का ये पिटीशन था, ठीक है। बट यहाँ पे कैंसिल नहीं किया गया, ये अब डायरेक्ट सेंटर के पास पहुँच गया है। तो यहाँ पे देख लो नेक्स्ट स्टोरी, यहाँ पे वही चीज़ें होने वाली है। तो चलो ये I hope कि मेन मीटिंग होगा, उसके बाद क्या होगा नहीं होगा समझा जाएगा। हाँ तो I hope ये मीटिंग में डिसीजन ले लिया जाए, क्योंकि अगर आपका यहाँ पे पीएम पद अगर डिसीजन ले लेता है तो फिर उसके बाद तो आ, मतलब उनका डिसीजन जो होगा वो वही डिसीजन फिर मान लिया जाएगा, क्योंकि इनका प्रायोरिटी, इस पोस्ट का प्रायोरिटी जो है बहुत हाई है, ठीक है। तो चलो आ, देखते हैं क्या होता है, जो भी हो अच्छा ही होना चाहिए। और उससे जो है एचएस पे क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा उसके ऊपर भी बातें कर दिया जाएगा। तो इफ़ेक्ट तो पड़ेगा हाँ, क्योंकि हर एक स्टेट बोर्ड पे पड़ेगा, तो आपका एचएस भी तो स्टेट बोर्ड है, तो यहाँ पे भी तो इफ़ेक्ट पड़ेगा। तो बात को समझो, क्योंकि ऊपर आपका सीबीएसई जो करेगा स्टेट बोर्ड कहीं ना कहीं उसी तरह का कुछ करने को आ, सोचेगा सभी स्टेट बोर्ड। और इससे स्टेट बोर्ड का भी फ़ायदा, स्टेट बोर्ड अभी कुछ नहीं बता रहा है, जानते हो क्यों? क्योंकि एग्ज़ाम का समय तो बता दिया है, एचएस का जुलाई का लास्ट वीक में होगा, सेकंड का वीक में ऑफ अगस्त का माध्यमिक का एग्ज़ाम होगा, लेकिन पैटर्न नहीं बता रहा है, मार्क डिस्ट्रीब्यूशन नहीं बता रहा है, क्या नहीं बता रहा है। तो हो सकता है वो लोग भी कहीं ना कहीं सीबीएसई का वेट कर रहा है कि वो लोग देखे क्या कर रहा है, उसके अनुसार भी स्टेट बोर्ड कर लेगा। तो इसी वजह से थोड़ा रुका हुआ है। तो देखते हैं क्या होता है नहीं होता है, उसके बाद बता दिया जाएगा। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो और क्या है, ऑल द वेरी बेस्ट.